नमस्कार, आप देख रहे हैं News Nation. मैं हूं आपके साथ श्वेता श्रीवास्तव। हमारी महा कवरेज चुनाव को लेकर जारी है क्योंकि उत्तर प्रदेश में दूसरे चरण का मतदान आज हो रहा है और अभी तक तेईस दशमलव तीन फीसदी मतदान हो चुका है। ग्यारह बजे तक की अगर हम बात करें, इसके अलावा गोवा और उत्तराखंड में भी आज सभी सीटों के लिए मतदान हो रहा है। हमारी सबसे बड़ी टीम ग्राउंड जीरो पर हमारे साथ जुड़ी हुई है। हर सीट पर पैनी नजर बनी हुई। देखिए तमाम हमारे रिपोर्टर्स को आप देख सकते हैं अलग अलग जगहों से, संभल, बदायूं, शाहजहांपुर, Rampur, गोवा, मुरादाबाद, बिजनौर, अमरोहा, देहरादून, बरेली, लालकुआं, बिजनौर, तमाम जगहों से हमारे सहयोगी हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं और तमाम अपडेट्स आप तक पहुंचा रहे हैं। तो दूसरे चरण में उत्तर प्रदेश के Rampur में भी vote डाले जा रहे हैं। यहां से कांग्रेस उम्मीदवार kazim ali khan का दावा है कि Rampur में लड़ाई त्रिकोणीय है।
Rampur विधानसभा से कांग्रेस के प्रत्याशी नावेद मियां इस समय हमारे साथ हैं। नवाब साहब, आपकी लड़ाई किससे है, azam khan से या बीजेपी से?
यहाँ तो त्रिकोणीय लड़ाई है, ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट है, किसी एक पर्टिकुलर से नहीं। मुझे ये लगता है, शायद मैं गलत हूँ।
azam khan लगातार इस सीट से जीते हैं, लड़े हैं, इस बार भी वो जेल में रह के चुनाव लड़ रहे हैं। आपको लगता है कि इस बार आप उनको हरा पाने में कामयाब रहेंगे?
मैं तो, मैं तो पहली बार लड़ रहा हूँ, वो यहाँ कितनी बार लड़े वो सही है, लेकिन मैं तो उनके, अ, विरोध में पहली बार लड़ रहा हूँ। तो देखते हैं जनता क्या फैसला लेती है।
आखिरी सवाल, अगर आप जीतते हैं तो, अ, विकास कार्यों की बात की जाए तो Rampur में क्या खास आपकी नजरों में, क्योंकि azam khan साहब ने तो यहाँ विश्वविद्यालय दिया है।
वो विश्वविद्यालय उनका बिजनेस है, उनका कारोबार है। हर बच्चे से डेढ़ लाख रुपए फीस वो लेते हैं। वो उन्होंने Rampur को दिया नहीं है। Rampur को देते अगर वहाँ जो शिक्षा होती, मु-, तालीम होती, मुफ्त की होती। उस, उस विश्वविद्यालय की तो डिग्री मान्यता नहीं रखती है, तो किस काम का है वो विश्वविद्यालय? वो तो उनका कारोबार है। उसके अलावा Rampur को कुछ नहीं दिया है। जो सीवर सिस्टम है यहाँ का, जो पाइप इसका स्वेज पाइप्स का है, बगैर नियम अनुस, बगैर नियम के जमीन में वो डाल दिए, करोड़ों रुपए वो जमीन में चले गए। वो आजम की देन जहाँ सड़कें बै-, बैठ गई हैं। तो ये चीजें हैं। हर नुकसान जो आ-, Rampur में वो आजम की देन।
तो जाहिर सी बात है कि Rampur में जो नुकसान है वो azam khan की देन है और मामला यहाँ पर त्रिकोणीय है, कहना है कांग्रेस के Rampur से प्रत्याशी नावेद मियां का। वीडियो जर्नलिस्ट अतुल राज के साथ निशांत राय, News Nation, Rampur.